नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई pm awas yojana gramin के तहत एक बड़ी खबर, latest news आप सभी लाभार्थियों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। यदि आप भी अपना केंद्र सरकार की इस योजना के माध्यम से अपना आवास घर बनवाना चाहते हैं, इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। केंद्र सरकार 2024 तक 2.95 करोड़ पक्के मकान अलॉट करने का सरकार का लक्ष्य रखा गया है। यह मकान गरीब परिवारों को सरकार की तरफ से बनाकर दिए जाएंगे। इससे अलावा दोस्तों, आपके बैंक खाते में सीधे शौचालय के लिए बारह हज़ार रुपये सरकार ट्रांसफ़र करती है। यह लाभ गरीब परिवारों को मिलने वाला है। 2024 तक का सरकार का ये लक्ष्य रखा गया है। pm awas yojana से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी जानने के लिए वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देख लीजिएगा, तभी आप जानकारी अच्छे से जान पाएंगे और आप लाभ उठा सकते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। दोस्तों, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, ताकि जो अन्य लोग हैं, व्यक्ति हैं, उनको भी ये जानकारी मिल सके और वह भी लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सरकार ने pm awas yojana को लेकर बड़ा ऐलान किया है। सरकार के इस ऐलान के बाद आप सभी को बड़ा फायदा मिलने जा रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण स्कीम को 2024 तक जारी रखने को मंजूरी मिल गई है। लाभार्थियों के लिए यह है latest news अपडेट। दोस्तों, क्या latest news अपडेट है इसके बारे में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। यहाँ पर आप देखिएगा, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने pm awas yojana gramin के अंतर्गत 2.95 करोड़ पक्के मकान अलॉट करने का लक्ष्य रखा है। पूरे भारतवर्ष में अब तक लगभग 2 करोड़ पक्के आवास गरीब पात्र लोगों को बनाकर दिए गए हैं, लेकिन अब भी कई ऐसे परिवार बाकी हैं जिन्हें ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को 2024 तक जारी रखने को मंजूरी मिल गई है। इस योजना को मंजूरी मिलने के बाद लाखों गरीब परिवारों को फायदा मिलेगा और ग्रामीण क्षेत्र में जो रहते हैं उनको आवास घर बनाकर दिए जाएंगे। सरकार की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार इस योजना में केंद्र सरकार का कुल खर्च एक लाख तिरालीस हजार सात सौ बयासी करोड़ रुपए होगा और इसमें नाबार्ड को लोन के इंटरेस्ट पेमेंट के लिए अठारह हजार छः सौ छिहत्तर करोड़ रुपए शामिल किए गए हैं। दरअसल सरकार इस योजना के जरिए पहाड़ी राज्यों को राज्यों को भी नब्बे फीसदी और दस फीसदी के आधार पर पेमेंट करती है, जबकि बाकी केंद्र और राज्यों का साठ फीसदी और चालीस फीसदी पेमेंट होता है। केंद्र शासित प्रदेशों में सरकार सौ फीसदी यहाँ पर अपना पैसा खर्च करती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार swatcch bharat mission gramin के अंतर्गत शौचालय बनवाने के लिए जो व्यक्ति अपना शौचालय बनवाता है उन्हें सबसे पहले आवेदन करना होता है। आवेदन होने के बाद यदि वे पात्र पाए जाते हैं तो उनके बैंक खाते में सरकार की तरफ से बारह हज़ार रुपये बैंक खाते में ट्रांसफ़र सरकार कर देती है, जो भवन निर्माण के अलावा यहाँ पर आपको दिया जाता है। इस योजना के अंतर्गत हर परिवार के लिए पक्का मकान, पानी, बिजली और शौचालय उपलब्ध करवाने का सरकार का संकल्प पूरा होने जा रहा है। यदि आप भी अपना केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई इस योजना के माध्यम से अपना आवास घर बनवाना चाहते हैं तो आप नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर या, यानी कि जन सुविधा केंद्र पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। ये आप ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर आपका पूरा हो जाएगा। जैसे आपका आवेदन पूरा हो जाता है आपके डॉक्यूमेंट्स ऊपर फॉरवर्ड कर दिए जाएंगे और वहाँ से परमिशन मिलने के बाद, जैसे वहाँ से परमिशन मिल जाती है, यदि आप पात्र पाए जाते हैं तो आपके बैंक खाते में भी पैसे सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे और आप लाभ ले सकते हैं और अपना आवास घर सरकार की तरफ से दी गई जो धनराशि है उनसे आप बनवा सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।